वेलकम टो माय यूट्यूब चैनल, हम लोग व्योस्तित आख़ों से, गुरूब डाटा से, मीन की गढ़ना कर रहे थे, मीन. हम लोग देखे हैं कि दो तरीके होते हैं ब्योष्ची ताकड़ो से मीन की गडरना का एक होता है लांग मेथड जिसका फार्मूला हम लोग देखेते Summation fx by yarn और दूसरा जो मेथड होता है वह होता है लांग मेथड है ये चल नहीं रहा है देखते हैं और दूसरा है साइट मेथड अब दिख रहा होगा आपनों को साइट मेथड को हम लोग बोलते हैं एजुम्ड मीन मेथड यानि कल्पित मध्यमान बिद्य कल्पित मध्यमान बिद्य हम लोग देखेंगे कल्पित मध्यमान एजुम्ड मेथड से ग्रुप डाटा का मीन ग्रुप डाटा से हम लोग मीन का कैसे कल्कुलेट करते हैं इसको देखते हैं इसका जो फार्मूला होता है हम यहां लेख देते हैं मीन इक्वल टू एम प्लस समेशन यप डी बाई यन इन्टू आई हम लोग लांग मेथड का जो फार्मूला देखे थे त्यान दीजिए गए यह समेशन एफेक्स इक्वल टू समेशन एफेक्स बाई यन और स्राइट मेथड या जूम्बेन मेथड से हम लोग देखे हैं एम प्लस समेशन यप डी बाई यान इन्टू आई इसमें देखते हैं एम क्या है एम यह जो कल्पित मध्यमान है हम लोग कल्पना करते हैं इसकी दो कंडिशन होती है हम लोग इसको पहले देख लेते हैं पहली जो कंडिशन होती है हम लोग देखते हैं वह क्लास इंटर्बल कल्पित मध्यमान वाला क्लास इंटर्बल का लाता है जिसकी फ्रिक्वेंसी से अधीक होती है यानि क्या हम देखेंगे maximum frequency वाला क्या है class interval हम लोग चेक करेंगे पाली कंडिशन और दूसरी कंडिशन होती है कि वह लगभग approximately जो है मिड यानि मद्य में होता है दो कंडिशन हम लोग को देखना है कल्पित मद्यमान वाला class interval निकानने के लिए हमको देखना है कि वह class interval जो यह class interval दिया हुआ है data ऐसे ही मिलेगा आपको जिसकी frequency सबसे अधिक है तो हम लोग देखेंगे frequency किस की अधिक है 7 सबसे अधिक frequency है किस class interval का है 22 to 26 इसको हम लोग मार कर लेंगे यह हम लोग को मिल गया कल्पित मद्यमान वाला class interval इसका जो मद्य बिंद होता है वही एम होता है यानि एम क्या होगा 22 22 प्लस 26 बाई 2 कितना आएगा 24 यानि एम हम लोग मिल गया 24 फार्मूले में देखिए एम प्लस समेशान एप डी बाई यान इन्टु आई आई क्या है परग्विस्तार है रेंज है किसका रेंज है यह class interval का रेंज हम लोग देखेंगे कितना है 2 to 6 frequency 1 दिया है 2 2, 3, 4, 5, 6 यानि कितना रेंज है 5 है फिस से हम लोग देख लेंगे 2 to 6 यानि 2, 3, 4, 5, 6 रेंज कितने का है जो interval हम लोग ने रखा है और कितने का 5 का रखा है यानि I equal to क्या है 5 है total number of data total number of data केतना है total number of data यानि N equal to 25 है यानि N भी हम लोगों को मिल गया N equal to 25 frequency already D हुई है अब देख सकते है frequency D हुई है और हम लोगों को गढ़ना करना है D small D, small D कितना क्या होता है small D equal to होता है capital D भाई आई देखिए small D यो इससे कठिन था अब हम capital D ले आ दिए capital D का क्या आर्थ होता है आई ये देखते हैं कल्पित मध्यमान से capital D equal to होता है चाहें तो आप लिख सकते हैं कल्पित मध्यमान से कल्पित मध्यमान वाला class interval जो हम निकाले हैं जो कल्पित मध्यमान हम लोग का मिल चुका है 24 उससे बात करते हैं कल्पित मद्यमान से बिभिन क्लास इंंटर्वलों के मद्ध बिंदू की दूरी। जैसे इसका मद्धे बिन्दू क्या आया था, हम लोग लांग में थर्ड में देखे थे, फोर आया था, इसका कितना आया था, नाइन आया था, इसका कितना आया था, फोर्टीन आया था, हम एक को सिर्फ कल्कुलेट करते हैं, इसका कितना आया था, मद्धे बिन्दू, ट्व और कल्पित मद्यमान हमारा 24 आया और इस क्लास इंटर्वल इससे हम चेक करते हैं इसका मद्यबिंदू क्या आएगा इसका मद्यबिंदू क्या आ रहा है 19 यानि 19 माइनस 24 कितना आ गया 5 आईए अब इसमें देखिए small d equal to क्या है capital d भाई आई यानि इसमालडी की यह हमें क्या मिल गया capital D मिला यानि small d equal to capital D by I यानि 5 by 5 यानि स्वारी यह माइनस 1 हुआ यह माइनस होगा यह क्या है माइनस 1 आया क्लियर है यानि हम लोग देख रहे हैं कि यह minus 1 आ रहा था कुछ नहीं करते हैं इसकी calculation की exam हाल में कोई जरूरत नहीं पड़ती है सीधे अगर small d है हम यहाई small d लिखते हैं सिर्फ हम आपको कैसे आता है वो बता रहे थे जो कल्पित मद्यवान वाला class interval है इसके ठीक सामने हम लोग 0 लिख देते हैं ठीक सामने क्या लिखेंगे 0 लिखेंगे इसके ऊपर देखेंगे कि frequency यह class interval बढ़ते हुए करम में है और नीचे क्या है घटते हुए करम में है यानि उपर plus 1 plus 2 plus 3 और plus 4 लिखते हैं और नीचे minus 1 minus 2 minus 3 और minus 4 लिखते हैं इसके बिल्कुल सिंपल है इसमाल डी इक्वल टू कल्पित मदवान वाले class interval के ठीक सामने जीरू रखिए अगर data या हम लोग क्या class interval उपर बढ़ते हुए करम में है तो उपर plus 1 plus 2 plus 3 टेंस 2 जितना भी रहेगा उतना लिखेंगे नीचे minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 लिखेंगे अब हम लोग को क्या निकालना है आई आगे देखते हैं यह हम लोग को मिल चुका है 24 है यह न पता है 25 है आई कितना है 5 है अब हम लोग को निकालना है summation fd यानि f और d को हम लोग मल्टिप्लाई करेंगे f यह है और d यह है यानि fd इसको हम लोग कल्कुलेट करेंगे चलिए multiply करते है यानि 1 into 4 f into d यानि f into d यानि f 1 into 4 equal to 4 3 into 1 3 2 into 2 4 5 into 1 5 7 into 0 7 4 into minus 1 minus 4 2 into minus 2 minus 4 2 into minus 3 minus 6 1 into minus 4 minus 4 अब हम लोग को fd मिल गया अब हम लोग को करना क्या है summation fd करना है तो आईए हम लोग करते है summation fd high equal to हम लोग रखेंगे शरी यान equal to क्या था यान equal to 25 हम लोग करेंगे summation fd यानि हम लोग plus वालों को एक साथ जोड लें और minus वालों को एक साथ जोड लें फिर दोनों को calculate करके निकालेंगे जैसे भी करना हो सिंपल है 4 3 7 7 4 11 11 और 5 जो है 16 होता है हम ऐसे कर सकते हैं यह प्लस 16 आया और यह कितना आएगा 4 प्लस 4 8 और 6 14 और 4 18 यानि minus 18 आया हम लोग इसको और इसको देखते हैं तो क्या मिला समेशन fd minus 2 आया यानि 18 में से 16 निकल गया minus बच गया minus 2 है अब हम इस चीज को सीधे फार्मूले में रखेंगे am equal to am plus summation fd by n into i इस फार्मूले में रखेंगे am equal to क्या मिला हम है 24 summation fd क्या मिला है minus 2 यान क्या है total number आप डाट है 25 और i कितना है 5 है यह range या इसको आप लोग इस तरह से देख सकते हैं 7 minus 2 5 क्लियर है आई यह हम लोग देखते है हम इसको यहाँ लिख देते हैं am equal to 25 i equal to 5 summation fd जो यह आया है minus 2 और am हम लोग कितना निकाले थे am 24 क्लियर है आप यह सारा डाटा मिल चुका है हम लोग इसमें रखते हैं am equal to क्या है 24 plus summation fd summation fd कितना है minus 2 by यान total number of data 25 i 5 हम लोग इसको calculate कर लेंगे 5 यानि हो गया 24 minus 2 by 5 हम लोग इसको देख सकते है 24 minus 2 by 5 यानि 0.4 यानि answer क्या मिल गया 23.6 यह हम लोग क्या मिल गया mean मिल गया यह हम लोग का answer है clear है आईए हम लोग फिर से इसको एक बार revise कर देते हैं assume mean method कल्पित मद्यमान बिद से मद्यमान की गढ़ना कैसे करते हैं इसको देखते हैं हम लोग एक jam में ci class interval दिया रहेगा frequency दी रहेगी हम लोग को गया यह यह जोग लीमान का फार्मूला होता है यह एम प्लस समय स्टने अबटी बाई यानिंतू अई होता है हम सबसे पहले क्या निकालते हैं यहां कैसे रिख ए म हम लोग सबसे पहले class interval, कुसमेन सबसे आधिक है! यह फिरते genial सबसे अधिक हो और वह लगभग मद्वों हम लोग देखते है कि 10 के चार लोग है और उपर 4 class interval. मिला किसे निकलता है दोनों का मध्रींद होता है यानि हम लोग क्या करते हैं इसमाल डी निकालते हैं फार्मुले में इसमाल डी का तरीका उवर चैड़ा कठिल नहीं है उसकी कोई ज़रूतनी एकजाम में साल्प करने के लिए करने कलुपित मध्धवान 1 plus 2 plus 3 plus 4 कर देते हैं नीचे minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 कर देते हैं फिर हम लोग क्या करते हैं फार्मूले में देखते हैं समेशन fd है यानि या 4d को हम लोग multiply कर देते हैं fd मिल जाता है फिर हम लोग सब को जब जोड देते हैं तो समेशन FD मिल जाता है इस तरह से हम लोग देखे हैं माइनस 2 आया फिर हम लोग फार्मूले में put up कर देते हैं 24 प्लस माइनस 2 बाइ 25 इन्टु 5 यानि 24 माइनस 2 बाइ 5 यानि लास्ट में हम लोग को कंक्लूजन मिल जाता है कि 23.6 हमारा क्या मीन है कैसे आया इसके बाद हम लोग देखेंगे मीडियन ग्रुप डाटा से मीडियन की गर्णा कैसे करते हैं उसको नेक्स वीडियो में लोग देखेंगे अगर हमारा वीडियो आप लोग अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए थैंक्यू